हाय गाइस, मैं हूं आपकी होस्ट हर्षिता शर्मा और स्वागत करती हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल TrendGyan पर। तो गाइस, आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं Ireland vs New Zealand के सेकंड ODI match prediction के बारे में। तो ये मैच होने वाला है The Village Dublin Ireland stadium पर। तो इसलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं The Village के fact, stats, head to head, pitch behaviour और टॉस फैक्टर से, और उसके बाद हम बात करेंगे प्लेइंग 11 कौन कौन है इन दोनों ही टीम्स के और अपनी dream11 टीम में आप कौन से बैटर्स और बॉलर्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले The Village के फैक्ट से। तो ये स्टेडियम ओपन हुआ था 1861 में। इसकी कैपेसिटी है 11,500 स्पेक्टेटर्स। इसको Malahide क्रिकेट क्लब के नाम से भी जाना जाता है और इसके एंड्स हैं Dublin रोड एंड और कैसल एंड, और इसकी लोकेशन है Dublin Ireland. इसका टाइम जोन है UTC plus zero one और ये होम Ground है Ireland की क्रिकेट टीम का। तो ये हो गए हमारे फैक्ट्स। अब हम चलते हैं स्टैट्स की तरफ। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल और ODI दोनों ही स्टैट्स हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के स्टैट्स के बारे में। टी ट्वेंटी यहाँ पर 14 मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने पर 6 बार टीम जीती है, बैटिंग सेकंड करने पर 8 बार। एवरेज स्कोर फर्स्ट बैट में 162 के आसपास बनता है। हाईएस्ट बने आए हैं यहाँ पर स्कॉटलैंड ने 252 रन 3 विकेट्स में लोएस्ट बनाए हैं। Ireland ने 70 रन 10 विकेट्स पे। अब चलते हैं स्कोरिंग पैटर्न की तरफ। बिलो 150 यहाँ पर 6 बार बने हैं। स्कोर बिटवीन 150 एंड 169 दो बार बने हैं। 170 एंड 189 दो बार बने हैं और अबव 190 यहाँ पर 4 बार बन चुके हैं। तो ये हो गए हमारे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के स्टैट्स। अब हम चलते हैं ODI के स्टैट्स की तरफ। टोटल मैच यहाँ पर ODI के 16 खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने पर 7 बार टीम जीती है, बैटिंग सेकंड करने पर 9 बार टीम जीती है। एवरेज स्कोर फर्स्ट बैट में 268 के आसपास बनता है और हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर बनाए हैं श्रीलंका ने 377 रन 8 विकेट्स में और लोएस्ट बनाए हैं Ireland ने 82 रन 10 विकेट्स पे। स्कोरिंग पैटर्न की बात करते हैं। बिलो 200 चार बार बने हैं। स्कोर बिटवीन 200 एंड 249 तीन बार बन चुका है। स्कोर बिटवीन 250 एंड 299 तीन बार बन चुका है और अबव 300 यहाँ पर छः बार बन चुके हैं ODI में। तो अब हम चलते हैं Ireland vs New Zealand के हेड टू हेड की तरफ। तो न्यूजीलैंड और Ireland के बीच चार मैचेस हुए हैं जिसमें चारों बार न्यूजीलैंड जीती है और Ireland हारी है। और न्यूजीलैंड के अवे वॉन दो हुए हैं और Ireland के जीरो हुए हैं और न्यूजीलैंड के न्यूट्रल वॉन दो हुए हैं और Ireland के जीरो हुए हैं। तो ये हो गए हेड टू हेड। अब हम चलते हैं इसकी pitchreport की तरफ। तो आपको pitchreport के बता दें कि इस Ground की बाउंड्री शॉर्ट है और हाई एल्टीट्यूड होने की वजह से बैटर्स को बहुत हेल्प मिलती है अच्छा परफॉर्म करने में। और साथ ही साथ आपको बता दें कि मिडल ओवर्स में जो स्पिन बॉलर्स होते हैं वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और उनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। और साथ ही साथ हाफ मैच जब हो जाता है उसके बाद हमें पेसर्स की जो पेस बॉलर्स होते हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है मैच को जितवाने के लिए। तो ये थी इस स्टेडियम की pitchreport. अब हम चलते हैं इसकी वेदर रिपोर्ट की तरफ। यहाँ पर प्रिसिपिटेशन 2% होने वाला है, ह्यूमिडिटी 73%, विंड 24 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होगी और टेम्परेचर होने वाला है 13 डिग्री सेल्सियस का। तो pitchreport और वेदर रिपोर्ट दोनों ही हो गई है। अब चलते हैं प्लेइंग 11 की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं Ireland के प्लेइंग 11 की तरफ। तो Ireland में है Andrew Balbirnie, Harry Tector, Paul Stirling, Simi Singh, Gareth Delany, Lorcan Tucker, Curtis, Mark Adair, Josh Dockrell, Joshua Little और क्रैग यंग। तो ये हो गए Ireland के प्लेयर। और जो इसमें से हैरी टेक्टर है उन प्लेयर की तारीफ तो हार्दिक पंड्या ने भी की थी, अगर आपने न्यूज़ देखी हो तो। और अब चलते हैं हम New Zealand के प्लेयर्स की तरफ, प्लेइंग 11 की तरफ। तो यहाँ पर है Martin Guptill, Henry Nicholls, Will Young, Mitchell Santner, Jacob Duffy, Tom Latham, Finn Allen, Lockie Ferguson, Adam Milne, Ish Sodhi और मैट हेनरी। तो ये हो गए दोनों ही टीम्स के प्लेइंग 11। अब हम चलते हैं dream11 के फैंटेसी प्लेयर्स की तरफ। तो सबसे पहले बात करते हैं बैट्समैन की, और बैट्समैन में सबसे पहले Ireland के बैट्समैन की बात करते हैं कि आप Ireland की टीम से कौन-कौन से बैट्समैन ले सकते हो। तो आप यहाँ पर ले सकते हो एंड्रयू बेलबायरन को। इन्होंने मैचेस खेले हैं, 66 रन्स बनाए हैं, 1429 स्ट्राइक रेट है 126.68 और एवरेज है इनकी 23.82। दूसरे आप जो ले सकते हैं Ireland से वो है पॉल स्ट्रेलिंग। मैचेस इन्होंने 102 खेले हैं, रन्स बनाए हैं 2776, स्ट्राइक रेट है इनका 134.69, एवरेज है इनका 29.53। तो अब बात करते हैं हम New Zealand के बैट्समैन की जिनको आप ले सकते हो अपनी dream11 टीम में। तो सबसे पहले है मार्टिन गुप्टिल, आप इनको ले सकते हो अपनी dream11 की बैट्समैन में। इन्होंने मैचेस खेले हैं, 189 रन्स बनाए हैं, 7041 स्ट्राइक रेट है 87.63 और एवरेज है इनका 41.91। दूसरे प्लेयर आप ले सकते हैं हेनरी निकोलस, इन्होंने मैचेस 55 खेले हैं, रन्स 4487 बनाए हैं, स्ट्राइक रेट है इनका 80.75, एवरेज है इनकी 35.4। तो ये हो गए सबसे पहले बैट्समैन। अब हम चलते हैं बॉलर्स की तरफ। तो सबसे पहले बात करते हैं Ireland के बॉलर्स की तरफ। इन्होंने यहाँ पर है जॉर्ज डॉकरेल, आप इनको ले सकते हो। इन्होंने मैचेस खेले हैं, 92 विकेट्स लिए हैं इन्होंने 76 और स्ट्राइक रेट है इनका 18.18, इकोनॉमी है 7.13। दूसरे Ireland के आप बॉलर ले सकते हो बैरी मैकार्थी को, इन्होंने मैचेस 19 खेले हैं, विकेट्स 20 ली हैं, स्ट्राइक रेट है 20.65, इकोनॉमी है 9.18।
तो ये हो गए बॉलर्स हमारे Ireland के। अब New Zealand के बॉलर्स की बात करें तो यहाँ पर आप ले सकते हो माइकल स्टेंटर को, इन्होंने मैचेस 75 खेले हैं और विकेट्स भी इन्होंने 75 लिए हैं। स्ट्राइक रेट है इनका 45.13, इकोनॉमी है इनकी 4.83। और दूसरे आप बॉलर ले सकते हो जो New Zealand के, वो है लॉकी फर्गूसन। इन्होंने मैचेस 37 खेले हैं और विकेट्स लिए हैं 69 और स्ट्राइक रेट है इनका 28.35, इकोनॉमी है 5.46। तो ये हो गए हमारे दो दो बैट्समैन और दो दो बॉलर्स दोनों ही टीम से। अब हम चलते हैं रिकॉर्ड्स की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं The Village पर हाईएस्ट स्कोर ओडीआई में किस किस टीम ने कितने बनाए हैं। तो नंबर वन पर है श्रीलंका। श्रीलंका ने बनाए हैं 377 रन 8 विकेट्स में वर्सेस में Ireland के। फिर है साउथ अफ्रीका 346 रन 4 विकेट्स में वर्सेस में Ireland के। उसके बाद है New Zealand 344 रन 6 विकेट्स में वर्सेस में Ireland के। उसके बाद है पाकिस्तान 337 रन 6 विकेट्स में वर्सेस में Ireland के। फिर बनाए हैं वेस्ट इंडीज ने 331 रन 5 विकेट्स में वर्सेस में Ireland के। उसके बाद है Ireland 327 रन 5 विकेट्स में वर्सेस में वेस्ट इंडीज के। उसके बाद बनाए हैं श्रीलंका ने 303 रन 7 विकेट्स में वर्सेस में Ireland के। उसके बाद है Ireland 290 रन 5 विकेट्स में वर्सेस में साउथ अफ्रीका के। उसके बाद है New Zealand 289 रन 7 विकेट्स पे वर्सेस में उनके थी Ireland. इसके बाद है Ireland 276 रन वर्सेस में साउथ अफ्रीका के। तो ये वो टॉप टेन टीम्स थी जिन्होंने ओडीआई में हाईएस्ट स्कोर बनाए हैं इस स्टेडियम पर। अब हम चलते हैं टी ट्वेंटी के हाईएस्ट स्कोर्स की तरफ, वो भी टॉप टेन। तो सबसे पहले हाईएस्ट यहाँ पर टी ट्वेंटी बनाए, टी ट्वेंटी में बनाए हैं स्कॉटलैंड ने 252 रन 3 विकेट्स में वर्सेस में नीदरलैंड के। उसके बाद है इंडिया 213 रन 4 विकेट्स वर्सेस में Ireland. फिर से है इंडिया 208 रन 5 विकेट्स वर्सेस में Ireland. उसके बाद है Ireland 194 रन 6 विकेट्स वर्सेस में स्कॉटलैंड। उसके बाद है नीदरलैंड 194 रन 7 विकेट्स वर्सेस में स्कॉटलैंड। उसके बाद है स्कॉटलैंड 193 रन 7 विकेट्स वर्सेस में Ireland. उसके बाद है Ireland 186 रन 9 विकेट्स वर्सेस में है स्कॉटलैंड। उसके बाद फिर से है स्कॉटलैंड 185 रन 6 विकेट्स पर वर्सेस में थी Ireland. उसके बाद है नीदरलैंड 183 रन 4 विकेट्स पे वर्सेस में Ireland के। उसके बाद है टेंथ नंबर पर Ireland 181 रन 7 विकेट्स में वर्सेस में नीदरलैंड के। तो ये हो गए हमारे top ten highest score T twenty international के भी। तो अब चलते हैं गाइस The Village के टॉस फैक्टर की तरफ। तो सबसे पहले बात करते हैं ओडीआई के टॉस फैक्टर की। यहाँ पर तो यहाँ पर ओडीआई के मैचेस सात जीते गए हैं बैटिंग फर्स्ट करने पर और बॉलिंग फर्स्ट करने पर नौ जीते गए हैं।
एवरेज फर्स्ट इनिंग और स्कोर ओडीआई में 247 होता है और एवरेज सेकेंड इनिंग स्कोर होता है 221। तो साफ साफ पता चल रहा है पिछले रिकॉर्ड्स देखकर कि जो भी टीम जीतेगी यहाँ पर वो बॉलिंग ही चूज करने वाली है पहले, क्योंकि पिछले रिकॉर्ड्स और स्टैट्स हम देखें तो ज़्यादातर यही हुआ है, जिसने भी बॉलिंग सेकंड ली है वो टीम जीती है। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के भी हम देख लेते हैं एक बार, तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बैटिंग फर्स्ट करने पर सात बार टीम जीती है और बॉलिंग फर्स्ट करने पर ग्यारह बार। एवरेज फर्स्ट स्कोर 153 होता है और एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर 136 होता है। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के रिकॉर्ड से भी यही प्रूफ हो रहा है कि बॉलिंग फर्स्ट करने वाले की टीम के ज़्यादा चांसेस होते हैं जीतने में। तो साफ सी बात है, जो भी टीम जीतेगी टॉस वो ज़रूर बॉलिंग ही चूज़ करने वाली है इस पिच पर। तो अब हम चलते हैं इस स्टेडियम के इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन के बाद। तो आपको बता दें यहाँ पर एक ही टेस्ट हुआ है और वो हुआ था 11 से 15 मई 2018 का, जो कि Ireland वर्सेस पाकिस्तान का हुआ था। फर्स्ट ओडीआई इस पिच पर हुआ था 3 सितंबर 2013 को Ireland वर्सेस इंग्लैंड का। लास्ट ओडीआई यहाँ पर हुआ है 16 जुलाई को Ireland वर्सेस साउथ अफ्रीका का। फर्स्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल यहाँ पर हुआ है 17 जुलाई 2015 को Nepal versus Nepal versus Papua New Guinea के बीच। और लास्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल यहाँ पर हुआ है 19 जुलाई 2021 को Ireland वर्सेस साउथ अफ्रीका का। फर्स्ट वुमेन ओडीआई यहाँ पर हुआ है थर्ड जुलाई 2002 को Ireland वर्सेस New Zealand का। और लास्ट वुमेन ओडीआई यहाँ पर हुआ है नाइन्थ अगस्त 2016 में Ireland वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच। और फर्स्ट वुमेन्स टी ट्वेंटी हुआ है यहाँ पर ट्वेंटी मई 2009 को Ireland वर्सेस पाकिस्तान के बीच। और last women T twenty international हुआ है thirty July 2021 Ireland versus Netherland के बीच। तो गाइज आपके साथ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की है आज हमने, एक तो The Village स्टेडियम के बारे में, साथ ही साथ Ireland वर्सेस New Zealand के matchprediction के बारे में। साथ ही हमें आपको ये भी बताया कि आप अपनी dream11 टीम में कौन से प्लेयर्स ले सकते हैं। तो गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना।